तो दोसों Xiaomi की तरफ से एक बहुत ही exciting news है, जो कि आप लोग अगर Xiaomi की user है, अगर जानते है Xiaomi की Android One Smartphones को, जैसे की होगे MI A1, MI A2, MI A2 Lite, तो अभी Xiaomi ने एक नया phone launch करने के सोची है, यह leak सामने आई है, तो इसके बारे में फूरा details बताऊंगा, इस phone का नाम है MI A3, तो इसके बारे में इस वीडियो में full जानते हैं, तो चलिए इस वीडियो को kick start करते हैं, तो दोसों Xiaomi की MI A3 है, वो एक successor होगा MI A2 और A2 Lite की, तो यहां पर जो दो variant है, वो लीक हुई है, Xiaomi की जो internal sources है, वहाँ से सामने आई है, कि यह जो दो variant है, दो codename के साथ लीक हो गया है online, तो इन दो coden IBM का नाम है, तो हो है Bamboo Sprout और Cosmos Sprout, तो दोसों यहां पर Bamboo Sprout और Cosmos Sprout यह दो model है, दोसों यह Sprout जो है, यह Google का codename है, जो की Android One smartphone के रिए use करते हैं, तो इसका मतलब क्या है, दो variant आ रहा है, एक है MI A3 और उसके साथ का जो variant है, उसका MI A3 Lite, तो देखते हैं इसके specification बारे में, तो बहुत सारी leaks ऐसी सामने आई है, और बहुत सारी ऐसी confirmed leak है, वो मैं आप लोगको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा, तो यहां पे आप लोगको मिलेगा, जो है ना in display fingerprint, जो की वीवो ने अभी फिलाल मार्केट में तेहल काम हचा दिया है, तो अभी Xiaomi कैसे पीछे रह स तो और Mi A3 में तो obviously होगा, लेकिन इसके battery जो है 33 mh की आप लोगको मिलेगी, यह confirmed है, और उसके साथ आपको 3.0 की Qualcomm fast charging support वो भी आप लोगको मिलेगी, फुल 1 hour की charge में आप लोगको 0 to 100% battery जो है, देखने को मिलेगी, और इसकी जो standby है, अगर आप fully use करते हैं उसको पूरे ए 75 प्रोसेसर है वो ही use करेंगे, जो की cryo 460 जो की 11 mm की जो प्रोसेसर है वो ही यहाँ पर use किया जाएगा, और यह RAM की बात करते हैं, जो base variant है दोस्तों वो आपको शायद यहाँ पर 4GB, 64GB के जो lowest price variant है वो देखने को मिलेगा, उसके बात का variant जो है 6GB, 128GB और 8GB, 256GB है, तीन वे से बहुत सरी leaks आई है कि यहाँ पर 12MP की inbuilt AI technology के साथ जो camera आता है वो आएगा और यहाँ पर आपको optically में stabilization का support मिलेगा, और साथी साथ आपको जो है, इसके साथ आपको एक telephoto lens भी मिलेगी जो की zoom के लिए आपको काम में आएगा, जो super zoom feature शायद इसमें दिया जाएगा, वहाँ पर 3rd camera है जो black and white कुछ black and white processing के लिए काम में आएगा, तो उस camera की जो details वो बिल्कुली सामने नहीं है, तो मैं पताने नहीं वाला हूँ, लेकिन यह camera जो 13 camera के साथ आएगा, जो की rear setup होगा, तो यह बहुत ही exciting होता है, क्योंकि MI A1 की portrait mode, अगर आप लोग compare करते, अभी आप compare कर सकते किसी भी phone के साथ, लेकिन A2 की quality थी वो थोरी सी upgrade की थे, लेकिन expectation बहुत ही ज्यादा है A3 में, तो देखते हैं, अभी जो फिलाल जो market में camera को लेके चल रहा है 48 MP का दंगल, तो उस पे टिक पाता है कि नहीं, वो ही हम लोग को देखना है, और एक leak जो front camera के बार पिना तक सच जाता है, उस रिलीज होने में ही हम लोग को पता चलेगा, तो दिस्प्ले की बात करते हैं, यह 6.2 इंच की आप लोग को डिस्प्ले देखने को मिलेगे, जो की near bezel less display आपको मिलेगा, 19.7-9 की आपको aspect ratio देखने को मिलेगे, तो इसको जो protection दिया जाएगा, वो glass finish होगा की नहीं, पिछे मुझे पता नहीं क्योंकि MIA1 की जितने भी series है, उस पे आपको metal finish दिखाई देता है, तो यह कैसा design होगा, वैसा अभी तक leak कोई सामने नहीं आई है, लेकिन front में जो कोई gorilla glass 5 की protection आपको मिलेगी, वो बहुत ही अच्छी बात है, और सबसे बड़ा interesting चीज क्या है यहाँ पर, आप लोगको यहाँ पर शाहिद यह phone android Q के साथ आ सकता है, जो कि beta phase में होगा, आप उसको directly डाकर download भी कर सकेंगे, जैसा सूत्रों के अनुसार पता चला है, लेकिन वो जो out of the box आएगा android P के साथ ही आएगा, जो और आपको जो stock android की experience मिलेगी, क्य आड होगा, और वो जाकर आपको 17,000 के अंदर में खदम हो जाएगा, तो इसके बीच में आप लोगको यह phone मिलने की जो है आशा है, तो देखते हैं, अभी market में और नए phone आने वाले है, जैसे की realme 3 pro, तो देखते हैं, बहुत ही ज्यादा competition होने वाला है, यह phone जब आएगा Android One के साथ, तो stock experience के लिए लोग तो इसको जरूर खरी देगे, तो आप मुझे comment box में बताएगे कि आप कितने interested हो, MIA3 के लिए, क्योंकि Xiaomi अभी फिलाल अपने phones को बना रहा है, 48 megapixel में concentrate कर रहा है, तो इस phone में भी, क्या 48 megapixel की camera होगी, तो इसके बारे में मुझे comment box में जरू बताएगा, तो आशा करूँगा, आप को ये वीडियो पसंदाया होगा, अगर पसंदाया है तो अपने भाई की चैनल को subscribe कर देजेगा, नीचे लाल बटने उसको gray कर देजीए, और साइट में घंटी है, वो भी प्रेस कर देना, ताकि अगली बार जब भी में upload करू, आप कि मूए अगली बार जाया होगा, तो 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 आप देना, टाप जाया होगा जाया होगा, तो आप टिल देना, इस टे आप टे शाइव, सिया, वभाई